हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 41। इसमें दिया हुआ है find the sum of first 51 term of an AP whose second and third term are 14 and 18 respectively. क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में हमें? सेकेंड टर्म, एक एपी का सेकेंड टर्म दिया हुआ है और थर्ड टर्म दिया हुआ है। मतलब सेकेंड टर्म हो गया T2, इसका वैल्यू दिया हुआ है 14 और T3 third term दिया हुआ है, इसका वैल्यू है 18। और हमें फाइंड क्या करना है, find the sum of first 51 term, S51 हमें फाइंड करना है। ठीक है, तो गिवन इन्फॉर्मेशन के हेल्प से पहले हम ए और डी कैलकुलेट कर लेते हैं। T2 मतलब सेकेंड टर्म, सेकेंड टर्म को हम लोग कैसे लिखते हैं, a plus d equal to 14 और थर्ड टर्म हो गया a plus 2d equal to 18। ठीक है, इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमें a और d का वैल्यू मिल जाएगा। दोनों इक्वेशन को क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट। तो सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये माइनस माइनस माइनस, तो a minus a cut गया, d minus 2d हो गया माइनस d और 14 माइनस 18 हो गया माइनस 4, माइनस माइनस कैंसिल हो गया, d का वैल्यू हो गया 4। ठीक है, d का वैल्यू 4 मिल गया। तो अब d के वैल्यू को पुट कर देंगे हम लोग इसमें। क्या था हमारे पास इक्वेशन, T2 equal to 14, मतलब a plus d equal to 14, a plus d के प्लेस पे आ गया 4 इक्वल टू 14, तो a का वैल्यू मिल जाएगा 4, उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो a का वैल्यू मिल गया 10 और d का वैल्यू मिल गया 4। तो अब चाहिए S51, तो S51 equal to 51 upon 2, 2a plus 51 minus 1d। तो ये हो गया 51 अपॉन 2, 2a के प्लेस पे है 10 प्लस 50 माइनस 50, ये हो जाएगा 50 इंटू डी के प्लेस पे है 4। ये हो गया 51 अपॉन 2, 2 इंटू 10 20 प्लस 50 4 जा 200, तो ये हो गया 51 अपॉन 2 इंटू 220, 2 से कट जाएगा ये 110 बार में, तो 51 इंटू 110। ठीक है, अब यहाँ पे आ गया, हमें 51 को 11 से मल्टीप्लाई करना है। तो 11 से किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करना काफ़ी ईजी होता है। जिस भी नंबर को हमें 11 से मल्टीप्लाई करना है हम वही नंबर लिख देते हैं 51 और दोनों नंबर को प्लस करके बीच में लिख देंगे 5 और 1, ये हो गया 6, 5 6 1 और ये 0 था तो 0 आ जाएगा। तो S51 हमें मिल गया 5610। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।